नमस्ते, आप सबको Grenco Engineers चैनल में स्वागत है। आज grand B F four fifty Hailea venturi aerator pump का बारे में बताएंगे। Fish pond, biofloc tank, bottom clean fish tank में बी एफ फोर फिफ्टी कैसे यूज़ करना और कैसे इंस्टॉलेशन करना अभी दिखाएंगे। एक फिश फार्मर मिस्टर अनंत मंडल हम लोग से B F four fifty purchase किया, यही पंप कैसे इंस्टॉल किया वो, वो अभी दिखाएंगे। यही वीडियो उठा के हेल्प किया मिस्टर सुजीत मंडल। नमस्ते, मैं सुजीत मंडल बोल रहा है बासंती थाना, साउथ चौबीस परगना, वेस्ट बंगाल से। मैं ये वीडियो बनाया Grenco Engineers, Canning Street, Kothari House, Bada Bazar, Kolkata के लिए। फिश फार्मर लोगों को बहुत सारा दिक्कत है, इसमें आज मैं बोलेंगे जो लेके फिश फार्मर लोगों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है फिश पॉन्ड में हाई डेंसिटी में मछली चाष करना से ऑक्सीजन शॉर्टेज और एमोनिया बढ़ जाना। इसके लिए आज जो वीडियो बनाया है new technology low power consumption में बनाया, जो फिश पॉन्ड में ऑक्सीजन सप्लाई करेगा और पानी को सर्कुलेशन वेव बनाएगा। venturi aerator pump ये बनाया Hailea company. Grand B F four fifty Hailea aerator pump बहुत ऑक्सीजन सप्लाई करेगा, इसके साथ पानी को सर्कुलेशन करके एमोनिया को कंट्रोल करेगा। इसके लिए मछली का ग्रोथ जल्दी होगा। आइए अभी देख लेते हैं कैसे ये काम करता है। फिश फार्मर अनंत जी का पॉन्ड है सोलह डेसिमल का। यही फिश पॉन्ड अंदर हाई डेंसिटी में मिक्स्ड का फिश चाष कर रहा है। एक ही low power consumption aerator pump use किया, हेलिया कंपनी का B F four five zero का देखने से ऐसे है। Model number B F four five zero four fifty, voltage है दो सौ कुड़ी से दो सौ चालीस वोल्ट तक, सिंगल फेज में एसी पावर कंजम्पशन, फ्रीक्वेंसी है पचास हर्ट्ज, पावर चार सौ पचास वाट, चार सौ पचास वाट, इनटेक एयर है पाँच सौ दस लीटर पर मिनट। इसमें पता चलता है कितना ऑक्सीजन सप्लाई करेगा पानी में।
पानी का अंदर में आप अढ़ाई फुट से तीन फुट नीचे रख सकता है, अच्छा ऑक्सीजन मिलेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े चार फुट तक आप रख सकते हैं। इसका वेट है नौ के जी। जब चालू होगा बैक प्रेशर मारेगा ये पंप। aerator pump का साथ दो पाइप है ऑक्सीजन सक्शन करने के लिए। यही पाइप पंप का बॉडी में होल है, उसमें अच्छा से फिट हो जाएगा। इसके साथ एक वाल्व है जो ऑक्सीजन फ्लो को कंट्रोल कर सकता है, आप अप और डाउन कर सकता है फ्लो, एयर फ्लो का। अभी देख लेता है कैसे इंस्टॉलेशन करने पड़ेगा फिश पॉन्ड में। ऐसे एक एम एस का स्ट्रक्चर बना के तीन बैम्बो का साथ अच्छा से रस्सी बांध के पॉन्ड का अंदर में परमानेंटली इंस्टॉल कर सकता है। ऐसे इंस्टॉलेशन करने से aerator pump नहीं गिरेगा। अभी देख लेता है फिश फार्मर अनंत जी कैसे पॉन्ड में grand B F four fifty Hailea aerator pump काम करता है दिखाएंगे। ये पंप पानी का अंदर में वन पॉइंट फाइव मीटर तक रख सकता है, लेकिन एक मीटर से रखने से अच्छा काम करता है ये पंप। अभी पंप पानी का अंदर में है, अभी स्विच दे रहा है। अभी देखिए पानी में बहुत ऑक्सीजन सप्लाई कर रहा है, उसके साथ पॉन्ड में वेव बना रहा है, वो वाटर सर्कुलेशन कर रहा है, जो ज़्यादा ज़रूरत है एमोनिया को कंट्रोल करने के लिए। Low power consumption venturi aerator pump को एम एस स्ट्रक्चर के साथ परमानेंटली इंस्टॉल करेगा फिश फार्मर अनंत जी उसका फिश पॉन्ड में।
आप एक Grand B F four fifty Hailea venturi aerator pump purchase करने के लिए Grenco Engineers, Kothari House, Canning Street, Bada Bazar, Kolkata से ले सकता है। धन्यवाद, आप सब अच्छा रहे। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो like, comment, share, subscribe. See you soon.